बच्चों, पिछली बार मैंने आपको अंग्रेजी भाषा के कुछ ऐसे ही जादुई शब्दों के बारे में बताया था, जिनके प्रयोग से आपकी भाषा विनम्र बन सकती है। वो शब्द थे प्लीज़, जैसे कि उसका प्रयोग अगर आप करना चाहें तो आप कह सकते हैं किसी से कोई सामान लेना है, कोई वस्तु लेना है कि please may I have this, या सॉरी अगर आपने किसी को कोई चोट पहुंचाई हो, कोई तकलीफ पहुंचाई हो तो उसके लिए आप कह सकते हैं सॉरी, या फिर thank you यानी कि धन्यवाद। अगर आपको कोई अच्छी चीज देता है या कोई आपसे कुछ अच्छी बात भी कहता है, आपकी तारीफ करता है तो भी आप कह सकते हैं thank you. आज मैं आपको कुछ और ऐसे जादुई शब्दों के बारे में बताऊँगी जिनके प्रयोग से आपकी भाषा विनम्र बन सकती है और ये शब्दों का प्रयोग आप सिर्फ बड़ों के लिए ही नहीं बल्कि अपने दोस्तों के साथ, अपने छोटों के साथ, इन सभी लोगों के साथ करें ताकि आपकी भाषा में मधुरता आए। अब जैसे कि अगर आप तीन बच्चे बैठे हुए हैं, उनमें से मैं मीना के साथ बातें कर रही हूँ और अगर राजू आपको बीच में कुछ पूछना है तो आपको एक ऐसे शब्द का प्रयोग करना चाहिए जिससे मुझे भी बुरा ना लगे, मीना को भी बुरा ना लगे और आपकी बात भी हम सुन सकें। अगर आप हमारा हाथ हिला हिला के कहोगे कि मैम मेरी बात सुनिए, मैम मेरी बात सुनिए, या मैम मुझे ये चाहिए, तो हो सकता है मुझे झुंझलाहट हो। इस शब्द के प्रयोग से मैं हमेशा आपकी बात सुनूँगी, मैं ही क्या, कोई भी आपकी बात सुनेगा। वो शब्द है excuse me. E X C U S E, excuse ये एक शब्द है और मी यानी कि मुझे kshama karen. किस लिए kshama karen? कि आप किसी दूसरे को इंटरप्ट कर रहे हो, आप किसी दूसरे की बातचीत में बाधा डाल रहे हो, इसलिए उसे कहते हैं एक्सक्यूज मी। अब गीता, आप मुझे ये बताइए कि अगर मैं और मीना बातें कर रहे हों और आपको कुछ पूछना है तो आप कैसे कहोगे?
Excuse me.
Yes, very good. अगर आप ऐसे कहोगे तो हम और मीना दोनों ही आपकी तरफ देखेंगे और हम आपकी बात भी सुन लेंगे। इसी तरह एक और वाक्य के बारे में मैं आपके आपको बताऊँगी जिससे कि आपका काम बहुत आराम से हो सकता है, दूसरे को बुरा भी नहीं लगेगा कभी भी। जैसे राजू, अगर आपके घर में कोई आता है, ठीक है, उसका पांच मिनट का काम है, उसने अपना काम कर लिया और अब आप चाहते हैं कि वो चला जाए, अपना समय नष्ट ना करे। अगर आप उससे कहते हैं you go, तुम जाओ, तो क्या आपको अच्छा लगेगा? अगर आपको राजू को इस तरह से कहे तो क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा ना। आप क्या चाहोगे कि वो आपसे बहुत विनम्र तरीके से बात करे, क्योंकि अभी तो आपने उसका काम भी किया है। इसके लिए आप एक वाक्य है उसका प्रयोग करें, या वो शब्द एक है मे, You may go now, यानी कि अब आप, अगर आपकी इच्छा हो तो आप जा सकते हो, आपका काम पूरा हो चुका है, अब आप जा सकते हो अगर आपकी इच्छा हो। अच्छा, मुझे एक चीज बताइए, मे जो शब्द है ये हम लोग अक्सर साल में एक महीने में इसका प्रयोग करते हैं, वो कौन सा महीना होता है?
मे
मई का महीना होता है। ये कौन से महीने के बाद आता है?
अप्रैल।
अप्रैल के बाद आता है, ये तो सबको मालूम है। चलिए, जैसे हम लिखेंगे you may go now, मतलब अब आपका काम हो चुका है, आप चाहें तो जा सकते हैं। इससे फिर से आपकी विनम्रता दिखती है, आप उसको कोई आदेश नहीं दे रहे हो, कोई ऑर्डर नहीं दे रहे हो। आपको लगता है मीना आप कोई ऑर्डर दे रहे हो उसको?
नहीं।
नहीं ना, ये एक अच्छा तरीका है ना, किसी से भी अपना उससे आपने अपनी बात भी कह दी और आपका काम भी हो गया, उसका समय भी नष्ट नहीं हुआ और उसको बुरा भी नहीं लगा। अच्छा बच्चों, मैं आपको एक चीज बताती हूँ। जैसे अंग्रेजी भाषा है, इसमें हम बहुत ज्यादा अलग अलग शब्दों का प्रयोग नहीं करते। जैसे हिंदी में अगर आप हमसे छोटे हो तो हम आपको तुम भी कह सकते हैं ना। आप आप मुझसे छोटे हो, मैं आपको तुम कह सकती हूँ। राजू, मैं आपको तुम कह सकती हूँ, आपको बुरा तो नहीं लगेगा? नहीं लगेगा ना। अच्छा, अगर आपके बराबर वाला कोई है, जैसे आप लोग आपस में भी बात करते हो तो आप कह सकते हो तुम, है ना। और अगर आप किसी बड़े से, जैसे मुझसे अगर बात कर रहे हो, तो आप क्या मुझे तुम कहोगे?
नहीं।
नहीं कहोगे। आप क्या कहोगे?
आप।
आप। हिंदी में हम आप कहते हैं, मगर अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है यू, वाई ओ यू. ये जो शब्द है ये हम बड़ों के लिए भी प्रयोग करते हैं, छोटों के लिए भी प्रयोग करते हैं और अपने बराबर वालों के लिए भी कहते हैं। अब इसीलिए मैं आपको ये चीज बता रही हूँ कि इस शब्द का प्रयोग करने के लिए आपको सही वर्ड्स का इस्तेमाल करना चाहिए, सही वर्ड्स चूज करना चाहिए। अगर आप किसी बड़े से कह रहे हो you go, क्या अच्छा लगेगा?
नहीं।
नहीं। और आप आप आराम से कहते हो कि sir you may go now, my mother is not well, you may go now, mummy की अभी तबीयत ठीक नहीं है, आप कल आ सकते हो। तो जब आपने मे शब्द लगा दिया तो एक बहुत ही विनम्र भाषा का आपने प्रयोग किया। इसीलिए बच्चों, हम चाहें तो इन शब्दों के खेल में दूसरे को इज्जत भी दे सकते हैं, दूसरों से इज्जत भी ले सकते हैं। अच्छा, अगर आपके घर गीता कोई आता है, ठीक है, और आप उसको कोई आदेश देना चाहते हो, वैसे हमें तो देना नहीं चाहिए ना किसी को आदेश, तो ऐसे हम नहीं बोल सकते हैं ना। दे, बोल सकते हैं क्या गीता? नहीं बोल सकते हैं। तो आप एक बहुत विनम्र तरीके से उससे कोई सामान लेना चाहते हो, जैसे एक कोई व्यक्ति आया है आपके घर में एक सूटकेस लेके, ठीक है, तो आपको वो सूटकेस उनसे लेना है, तो आप कैसे कहोगे उनसे?
Please give me your suitcase.
Please give me your suitcase ये भी सही है। एक और तरीके से मीना, अगर आप चाहो और इस शब्द का प्रयोग भी करना है तो कैसे कह सकते हैं?
Can you give me your suitcase?
No we are not going to say can हम कैन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। मैंने आपको बताया कि आपको मे शब्द का प्रयोग करना है। तो कैसे कहेंगे? May I have your suitcase please ना? क्या मैं, अगर आपकी इच्छा हो, आपकी इजाज़त हो तो क्या मुझे आपका सूटकेस मिल सकता है? और कभी भी आप ये नहीं कहिएगा गिव मी योर सूटकेस ये बहुत ही गलत तरीका होता है। अच्छा ये तीन चीज़ें आपने देखी कि एक्सक्यूज मी कितना ही इंपॉर्टेंट शब्द है, कितना ही ज़रूरी शब्द है। किसी भी चीज़ के गलत प्रयोग के बाद से भी अगर आप कह देते हैं एक्सक्यूज और एक और उदाहरण मैं देती हूँ, जो हम लोग हमेशा हम लोग के साथ होता है, हम कहीं भी बैठे हुए हमें छींक आ जाती है या हम मुँह खोल के जमाइयाँ लेने लगते हैं तो हम क्या कह सकते हैं?
Excuse me.
Excuse you.
Excuse me very good ये हम, हम हमेशा ध्यान रखिए इस चीज का कि अगर आप किसी पब्लिक प्लेस में बैठे हुए हैं बहुत सारे लोगों के बीच में बैठे हैं तो आपको जमाई आ गई तो एक्सक्यूज मी ये आपके मैनर्स शिष्टाचार दर्शाते हैं। अच्छा यू शब्द का प्रयोग हम हमेशा हम बड़ों के लिए भी कर रहे हैं छोटों के लिए भी कर रहे हैं अपने बराबर वालों के लिए भी कर रहे हैं। मगर इसका इस शब्द के साथ अगर ये किया जाए you may तो एक विनम्र भाषा का प्रयोग होता है। आपकी समझ में आया इन चीज़ों का प्रयोग बेटा?
हाँ।
और पिछले वाले जो मैंने शब्द बताए थे उनका प्रयोग भी आपकी समझ में आया?
हाँ।
अब मैं चाहती हूँ बेटा कि आप लोग ये सारे इन शब्दों का प्रयोग करें और मुझे बताएँ कि आप कैसे इनको अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। अगर राजू आपको यहाँ पर बैठे हुए छींक आ गई तो आप क्या कहोगे?
Excuse me.
हाँ दैट्स वेरी गुड बिल्कुल सही। सही कह रहे हैं ना गीता ये?
हाँ।
अच्छा गीता आपके लिए एक सिचुएशन है कि अगर आपको मेरा ये पेन चाहिए तो आप क्या कहोगे?
Ma'am, may I have your pen?
Okay that's very nice इसका मतलब है कि आप लोग तीनों ने इन शब्दों का प्रयोग समझ लिया?
हाँ।
कोई प्रॉब्लम तो नहीं? कोई दिक्कत नहीं? अब आप इन शब्दों का प्रयोग अपनी निजी ज़िंदगी में करेंगे?
हाँ।
रोज करेंगे ना?
हाँ।
देखो बेटा शब्दों का तो कोई अंत ही नहीं होता। जितने शब्द आप शब्दकोश खोलो उसमें शब्द ही शब्द हैं। हर शब्द का कहीं ना कहीं से हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से तालमेल रहता ही है। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कैसे उन शब्दों का प्रयोग करते हैं। पहले भी मैंने आपको कुछ ऐसे जादुई शब्द बताए थे जिनके प्रयोग करने से आपकी भाषा में विनम्रता आती है।
अगर हम चाहते हैं कि हमारे चारों तरफ़ एक तनाव मुक्त वातावरण रहे, हमारे सभी दोस्त रहें और हम आपस में प्रेम से रहें तो हमें चाहिए कि हमें इन शब्दों का सही प्रयोग करें और हम इन शब्दों का प्रयोग रोज की ज़िंदगी में करें ताकि कोई किसी भी व्यक्ति को कोई ठेस ना पहुँचे, कोई भी व्यक्ति आपसे नाराज़ ना हो और आपकी किसी भी बात का कोई दूसरा मतलब ना निकाले। इससे आपके शिष्ट और सभ्य होने का भी सबूत मिलता है।